पूर्वी उत्तर प्रदेश का एक छोटा सा गाउं था गाउं में दर्शी की दुकान पर अब्दुल हमीद बैठा था उसकी मन में बार बार कुछ कर गुजरने की इच्छा उठ्टे थी गाउं का ही एक सिपाही फौज में था और छुट्टियों में आया हुआ था उसने अब्दुल को राय दी फौज से अच्छी नौकरी कहीं नहीं है तुम भी क्यों नहीं भरती हो जाते उसकी अब्बा यह सुन नाराज होकर बोले हमारे घर में सिलाई का काम होता है हम नहीं जाने देंगे लाम पे उन्होंने अपनी बीवी से सलाह कर अब्दुल हमीद की शादी कर दी सोचा अब तो पल्टन में ना जाएगा अब्दुल की बीवी रसूलन अच्छे स्वभाव की थी उसने अब्दुल की बीचैनी देखी वो बोली सूर्मा बनना है तो कलुआ की तरह चले जाओ पल्टन में मैं सच्छे मन से कहती हूँ रसूलन ने दिल पर पत्थर रख कर अब्दुल को भरती दफ्तर भीज दिया अब्बा से ननिहाल जाने का बहाना बना कर वो भरती हो गया सन 1962 में उसकी ट्रेनिंग खत्म होते होते चीन का आक्रमन हो गया अब्दुल भी मोर्चे पर गया चीनी सैनिकों ने भारी संख्या में बढ़ना शुरू किया भारती ये सेना तितर बितर हो रही थी बहुत से जवान रास्ता भटक गए और कुछ मर भी गए अब्दुल और उसके दो साथी लंबे रास्ते से चल कर बच निकले दस पंद्रा दिनों तक बच कर अपने इलाके में पहुँचे कल्वा की मौत सुन अब्दुल सक्ते में आ गया फिर एक दिन भारत का जंडा देख घायल अब्दुल को वहां पहुँच खबर मिली कि लड़ाई बंध हो गई है और सेना को घर जाने की चुट्टी मिल गई अब्दुल के घर पहुचने पर गाउं में खुशी मनाई गई कल्वा की मा ने अब्दुल से कहा मेरा लाल कहा है बेटा माता जी कल्वा ने बहुत बहादरी और साहस से दुश्मनों का सामना किया पर मुझे अफसूस है वो हमारे बीच ना रहा माई 1964 में पंडी जवाहलाल नेहरू की मृत्यू से पाकिस्तान को भारत के टुकडे करने का अफसर मिला और उसने जम्मू कश्मीर, राजिस्थान और पंजाब में घुस पैठिये भीजे 10 सितंबर 1965 को सुभा 8 बजे खेम करन के सपाट खेतों में पाकिस्तानी टैंक आगे बढ़ने लगे वहां अब्दुल अपनी कमपनी को लेकर जाड़ा एक जीप में सवार अब्दुल ने ऐसी कमान संभाली जो दुश्मन के टैंकों को अपने गोलों से उड़ा दिया अब दुश्मन के टैंकों ने अब्दुल की चारों ओर घेरा डाल दिया अब्दुल अपना रास्ता बदलते हुए दुश्मन को भुलावे में डालता रहा उनकी तोपें और टैंकों ने उसकी ओर आगोगलना शुरू कर दिया किन्तु अब्दुल का होसला पस्त ना हुआ बढ़ते बढ़ते खेम करण में टैंक खेत होते रहे और वहां दुश्मन के टैंकों का अविस्तांसा बन गया अकेला अब्दुल अपनी मशीन गन से दो टैंकों को आग लगा कर पीस्ते टैंक पर गोलियों की वाचार कर रहा था उसकी समय उसकी जीप एक जलती टैंक से टकरा गई अब्दुल की बहादुरी से उसके साथियों के हौसले बढ़े और इस तरह भारती जमीन से शत्रु से न भाग गई अब्दुल पुरी तरह घायल हो गया था उसका सारा शरीर आख से जुलस गया आखें खराब हो गई वह वहीं शहीद हो गया उसके घर पर रसूलन उनके दो लड़कों और एक लड़की को अब्दुल के शहीद होने की खबर मिली तो उनकी आँखों से गंगा जमना बह निकली बूरह माबाप की तो बात ही क्या उसने वीर सैनिकों का मस्तक उंचा कर दिया मरने के बाद सरकार ने अब्दुल हमीद को परंबीर चक्र से सम्मानित किया कि मात्र भूमी की रक्षा करना हमारा कर्तव्य है सच्चा नागरिक वही है जो अपनी देश के लिए अपनी प्राणों की बाजी तक लगा देता है वही है